Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पे। Today we have selected test number 105। Friends, ये हमारा टेस्ट नंबर 105 है, 105 नंबर टेस्ट है। इस पे हम बात करेंगे मेडिकल Nursing से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। ये क्वेश्चन सभी Nursing एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, all states and the other country के लिए भी। ये क्वेश्चन सभी जितने भी staff nurse, ANM, GNM, CHO, MPPB, VFMs and the all state से, MPNHM, UPNHM, army nursing, CRPF nursing and the AIIMS nursing and the PGI nursing, all state से जितने भी Nursing एग्जाम्स होते हैं, एमपीएसडब्ल्यू, सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये फ्रेंड्स, सभी के लिए। और ये वो क्वेश्चन है जो Nursing एग्जाम्स में पूछे गए हैं और अक्सर पूछे जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, आप पढ़ सकते हैं और अपना आंसर बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सभी अच्छे लेवल के क्वेश्चन सेलेक्ट किए गए हैं, वो क्वेश्चन लिए गए हैं जो अभी तक पूछे गए एग्जाम्स में है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हड्डी की घनत्व में कमी जिससे फ्रैक्चर की संभावना बढ़ जाती है, क्या कहते हैं? इंग्लिश में आप पढ़ लें अच्छे से, क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। What is the decrease in the bone density that increase the chance of the fracture? According to option आपको अपना आंसर बताना होगा, क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। हड्डी की घनत्व में कमी जिससे फ्रैक्चर की संभावना बढ़ जाती है उसे क्या कहते हैं? ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। क्या? ऑस्टियोपोरोसिस। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ओके, कई बार हमने इस वर्ड को डिफाइन किया है। ऑस्टियोपोरोसिस होता क्या है, इसमें क्या होता है, हड्डी का जो बोन का डेंसिटी होता है वो कम हो जाता है। और ये किसकी वजह से होता है? ये ओल्ड एज में क्या होता है, जब कैल्शियम की कमी हो जाती है तो जो बोन मिनरल, जो बीएमडी के माध्यम से इसका जो पता लगाया जाता है, बीएमडी का मतलब होता है बोन मिनरल डेंसिटी, ठीक है, इसके माध्यम से ऑस्टियोपोरोसिस का पता लगाया जाता है। ये देखा जाता है कि आपकी बोन्स पे कितने आ, मिली पर पे जो डेंसिटी है बोन्स का वो कितना है। अगर बोन्स का डेंसिटी कम होता है तो इससे क्या होता है, फ्रैक्चर होने की संभावना ज़्यादा होती है। और उसी जो जो बोन्स में डेंसिटी कम होती है उसी को ऑस्टियोपोरोसिस के नाम से जाना जाता है, also known as the osteoporosis. Okay, next question पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है आपकी स्क्रीन पर, आप पढ़ सकते हैं, अपना आंसर बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, एचआईवी रोग का सबसे सबसे अच्छा संकेत क्या है? यहाँ पर अच्छे बुरे पे मतलब नहीं है, यहाँ पर आपको बताना है कि जो बेस्ट संकेत होता है उसका मतलब क्या है, जो एचआईवी के लिए जिम्मेदार होता है। या अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, पहले ऑप्शन पढ़ें फिर उस हिसाब से आप इसको सोच के अपना आंसर बता सकते हैं। और क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा गया है, what is the best sign of the HIV disease. इसका जो राइट आंसर होगा अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्या होगा? सी डी फोर ये जो लिखा है C D four cells count, ये काउंट किया जाता है, इसके माध्यम से एच I we disease का पता लगाया जाता है। और कई बार हमने इसे बहुत अच्छे से कवर किया है, एक पूरा पैसेज बताया था हमने सी डी फोर सेल्स के बारे में, ठीक है। इस पे ये सेल्स होती है, एक प्रकार की सी डी सेल्स होती है या टी सेल्स होती है, ठीक है। आप इस तरह भी समझ सकते हैं, टी सेल्स के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो एच I we रोग में ये सबसे ज़्यादा मात्रा में इफेक्टिव होते हैं या प्रभावित होते हैं और इन्हीं का सबसे ज़्यादा मात्रा में नुकसान होता है। ये हमारे क्या होते हैं, ब्लड में पाए जाते हैं। और एच I we का जो वायरस होता है वो क्या करता है, इन्हीं को ढूंढ ढूंढ के क्या करता है, उनको मार देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। तो एच I we में सी डी फोर्स क्या होते हैं, नष्ट होते हैं, तो इनकी संख्या में क्या होती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में कमी आ जाती है। आप इस तरह समझ सकते हैं। पिछला वीडियो देख लें ज़्यादा डिटेल्स के लिए, क्योंकि हमने पूरा पैसेज कवर किया था इसमें एच I we disease से रिलेटेड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है थ्री, आप पढ़ लें, अपना आंसर बता सकते हैं। लास्ट में बताइए आपने कितने क्वेश्चन सही किए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसके लिए वेगेटॉमी एक्सेल, आप इसे आप इसे इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन में दिया गया है for whom vagotomy is a surgical treatment. Hindi में अच्छे से पढ़ लें, फिर इंग्लिश में भी क्वेश्चन को पढ़ लें समझने के लिए। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। किसके लिए वेगोटॉमी एक शल्य चिकित्सा उपचार है, किसके लिए होता है? पेप्टिक अल्सर के लिए होता है। ओके, वेगोटॉमी इंग्लिश में स्पेलिंग यहाँ से कंफर्म कर लें और इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ओके, यहाँ पर थोड़ी डिटेल्स मेंशन है, आप इसे समझ सकते हैं। काफ़ी अच्छी जानकारी आपके लिए। Vagotomy is a traditional done to treat the peptic ulcer. ये किस लिए किया जाता है? पेप्टिक अल्सर के लिए किया जाता है mostly. Okay, by the reducing किस लिए किया जाता है? इसका मतलब होता है reducing the amount of the acid your stomach produces. जो आपका स्टमक, आपका पेट, आपका आमाशय जो ज़्यादा मात्रा में एसिड का निर्माण करता है उसका रिड्यूसिंग किया जाता है, मतलब कम किया जाता है। किसके माध्यम से? वेगेटॉमी के माध्यम से। आप यहाँ से समझ सकते हैं रेड वेगेटॉमी का यूज क्या होता है, पेप्टिक अल्सर में किया जाता है। इसका मतलब ये होता है कि जो भी आपका स्टमक या पेट या आमाशय आपका ज़्यादा मात्रा में एसिड का निर्माण करता है उसको कम किया जाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर समझ सकते हैं, these days इन दिनों में क्या होता है, रेयरली इसका यूज होता है। अब क्योंकि इसके स्थान पर क्या होता है, एंटीबायोटिक का यूज किया जा रहा है। ओके, तो आपको ध्यान रखना है, लेकिन आपके एग्जाम्स की दृष्टि काफ़ी इंपॉर्टेंट है पेप्टिक अल्सर। ओके, ये वेगोटॉमी किया जाता है इसमें, इसका मतलब क्या होता है, जो ज़्यादा मात्रा में आपके स्टमक में एसिड बनेगा उसे क्या करता है, रिड्यूस कर देता है, मतलब कम कर देता है। ओके, क्वेश्चन नंबर हमारा फोर है, आप पढ़ सकते हैं, अपना आंसर बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, शरीर में लेड के संचय के कारण क्या हो सकता है? What can causes the accumulation of the lead in the body. इसका जो राइट आंसर होगा, कमेंट करिए आंसर अपना। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ये नर्व वीकनेस या नसों की कमजोरी। जब शरीर में लेड के संचय, संचय का मतलब होता है जब इकट्ठा हो जाता है लेड काफ़ी मात्रा में जब आपकी बॉडी में इकट्ठा हो जाया जाएगा या ब्लड में चला जाता है तो इसमें क्या होता है, नसों की कमजोरी हो जाती है या नर्व्स वीकनेस आ जाती है। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन बात करें तो ऑप्शन सी होगा, लेकिन जब भी आपसे पूछा जाए कि जो लेड होता है या इसे हिंदी में सीसा कहा जाता है, जो लेड होता है ये किसको प्रभावित करता है, तो आपका आंसर होगा, क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन पीसीएस में पूछा गया था ये क्वेश्चन कि जो लेड होता है ये किसको प्रभावित करता है, तो आप बताएंगे ये तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। किसको? हिंदी में तंत्रिका तंत्र कहेंगे या क्या कहेंगे इसे, इंग्लिश में कहेंगे नर्वस सिस्टम को या इफेक्ट करता है। कौन? लेड सब्सटेंस या हिंदी में सीसा कहेंगे। ओके, लेकिन अकॉर्डिंग टू ऑप्शन बात करेंगे तो नसों की कमजोरी। ओके, क्योंकि होता क्या है, जब भी ये हमारी बॉडी में जाता है, जब भी ये हमारी बॉडी में जाता है लेड, तो ये हमारे ब्लड में जाके जम जाता है या हमारे वेंस में जाके जम जाता है, इसलिए हमारे नसों पे क्या होती है, वीकनेस आ जाती है। और इससे क्या होता है, केंद्रीय जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो प्रभावित होता है। ओके, या केंद्रीय तंत्रिका तंत्र या तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। इस तरह आप समझ सकते हैं, क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन में भी इसी तरह पूछा गया था, ठीक है, कि लेड का जो प्रभाव होता है वो क्या होता है, ये क्या होता है, इसका प्रभाव हिंदी में आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, इसे सीसा भी बोला जाता है। ओके, सीसा के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो जो आंसर था पब्लिक सर्विस कमीशन का वो तंत्रिका तंत्र था, ठीक है, तंत्रिका तंत्र को भी प्रभावित करता है। हमने हिंदी में यहाँ पर मेंशन किया, आप पढ़ सकते हैं। ओके, दोनों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और भी कई चीज़ें हैं जो आपको जानना चाहिए यहाँ पर। Exposure to the high levels of the lead may causes anaemia. अगर ज़्यादा मात्रा में हो गया तो आपकी बॉडी में एनीमिया का कारण हो जाएगा। एनीमिया का मतलब होता है क्या हो, आपकी बॉडी में जो खून बनाने की शक्ति क्षमता होती है वो कम हो जाती है। ओके, वीकनेस आ जाती है, kidney and the brain damage हो जाता है। ये कई बार पूछा जाता है कि इसकी वजह से ऑल ऑफ these में कई बार पूछा गया किडनी डैमेज हो जाएगा, ब्रेन डैमेज हो जाएगा। हाँ, ये सभी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। एनीमिया भी हो सकता है, नसों की कमजोरी हो सकती है, ब्रेन डैमेज हो सकता है, तंत्रिका तंत्र विकार हो सकता है, मतलब जो न्यूरोलॉजी जो या न्यूरल्स डिसऑर्डर हो जाता है वो भी हो सकता है। ओके, और जब जा-, बहुत ज़्यादा मात्रा में हाई लेवल में आपकी बॉडी में ये एब्जॉर्ब हो जाएगा तो आपकी मृत्यु भी हो सकती है। ठीक है, lead can across the placenta barriers, ये क्या करता है, क्रॉस कर देता है प्लेसेंटा बैरियर को, और इस वजह से which means pregnant womens who are the expose to the lead also expose their the unborn child, और वो अपने बच्चे को जन्म भी नहीं दे पाती। और भी कई कारण होते हैं, और महिलाएं क्या होती हैं, प्रेग्नेंट भी नहीं हो पाती इसकी वजह से। Lead can damage are developing the baby's nervous system, और जब ये प्रेग्नेंट वुमेन्स में अंदर चला जाता है तो ये बेबी के नर्वस सिस्टम को या केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को या तंत्रिका तंत्र को क्या करता है, डैमेज कर देता है और भी कई प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। आपको जो एग्जाम्स में पूछा जाता है आपके, तो आपको इतनी बात ध्यान में रखनी है कि जो लेड का कार्य होता है, जो लेड प्रभावित करता है, ये तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। किसको? तंत्रिका तंत्र को या नर्वस सिस्टम। आप इतनी बात ध्यान में रख सकते हैं। ब्रेन को डैमेज कर देता है, किडनी को डैमेज कर देता है, वीकनेस आ जाती है, एनीमिया हो जाता है। ये जो, जो भी पॉइंट पे हमने गोला किया है या सर्कल किया है, आप इसे लिख सकते हैं। ठीक है, ये लेड की वजह से हिंदी इंग्लिश में यहाँ पर मेंशन है, आप देख सकते हैं। ठीक है, एनीमिया, वीकनेस, किडनी और ब्रेन डैमेज हो जाता है इसकी वजह से, और नर्वस सिस्टम में प्रॉब्लम आ जाती है। ठीक है, किसकी वजह से होता है? लेड की वजह से। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन सभी पूछे गए हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव पे पढ़ सकते हैं। स्कॉल्ड का मतलब किसके कारण हुई एक जलन होती है। Scald means and irritation caused by what, आपको बताना होगा इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर ऑप्शन सी है यहाँ पर फ्लेम, या हिंदी में ज्वेत कहते हैं। स्कॉल्ड का मतलब जो होता है ये किसके द्वारा आ, किसके द्वारा जलन हो जाती है, जब कोई व्यक्ति किसी से जल जाता है। इसका मतलब ये होगा कोई भी ज्वेत, ज्वेत मतलब होता है प्रकाश या फ्लेम, फ्लेम के माध्यम से कोई व्यक्ति जल जाता है उसको क्या कहेंगे, स्कॉल्ड होता है उसका मतलब। ओके, आप इस तरह समझते हैं, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लें, according to option right answer option C है। ये एम्स Nursing में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स है, आप पढ़ लें, अपना आंसर बता सकते हैं। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है। तंबाकू चबाना किस आ, किसका कारण बन सकता है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको आंसर बताना होगा। What what can get causes the chewing tobacco, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, माउथ कैंसर होगा। तंबाकू चबाना किसका कारण बन सकता है? ये तंबाकू का कैंसर, मतलब काफ़ी भयंकर से भयंकर वाला माउथ कैंसर होता है। किसकी वजह से? तंबाकू चबाने से। जो लोग आ, ऐसे हॉस्पिटल्स में हो गए जहाँ पर कैंसर का इलाज किया जाता है तो मोस्टली क्या होता है, जितने भी पर्सन्स होते हैं मोस्टली माउथ के कैंसर बहुत भयानक रूप धारण कर लेते हैं। तंबाकू चबाने वालों को मोस्टली ऐसी प्रॉब्लम्स हो जाती है। तंबाकू चबाने का मतलब ये नहीं है कि केवल तंबाकू से ही हो, और भी इसके कई कारण हो सकते हैं। ओके, जो भी पान मसाला, सिगरेट और भी तंबाकू के कई सब्सटेंसेज आते हैं और भी कई चीज़ों में मिले होते हैं, ऐसे जी ऐसे सब्सटेंसेज होते हैं, कई भी ब्रांड होते हैं जिनमें उपलब्ध है तंबाकू, उसके माध्यम से क्या होता है, माउथ कैंसर हो जाता है और काफ़ी भयंकर रूप धारण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, आप पढ़ लें अपनी स्क्रीन पर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कहें। Question number seven, question number seven पे दिया गया है निम्न में से पार्कलैंड सूत्र, पार्कलैंड फार्मूला क्या है, या यहाँ पर पहले आप पढ़ लें क्वेश्चन को, फिर से हम डिटेल्स में समझाएंगे। Which of the following is the Parkland formula, इसका जो राइट आंसर होगा कमेंट कर सकते हैं अपना आंसर। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा वन प्रतिशत into body weight into four M L. इसमें अभी हम डिटेल्स में बताएंगे, आप फार्मूला अच्छे से समझ लें पार्कलैंड फार्मूला होता क्या है। ठीक है, जब कोई पेशेंट जल जाता है तो उसमें जो फ्लूइड या लिक्विड दिया जाता है, फ्लूइड दिया जाता है, वो इसी फार्मूले के माध्यम से दिया जाता है। बर्न प्रतिशत इंटू बॉडी वेट और into multiply four M L. Okay, अब इसे थोड़ा समझ लेते हैं। ये फार्मूला मेंशन है यहाँ पर, आप लिख सकते हैं अच्छे से, बर्न प्रतिशत या burn burn percent into body weight into four M L या फोर एम एल। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं the Parkland formula for the total fluid requirement in the twenty four hours age, ये 24 घंटे के लिए होता है। अब इस पर देखें किस तरह से फ्लूइड दिया जाएगा। यहाँ पर जो मेंशन किया है हमने फोर एम एल पहले हो गया है, फिर लिखा है into T B T B S A, इसका मतलब होता है टोटल बॉडी सरफेस एरिया, ये बर्न प्रतिशत लिखा है, इंटू बॉडी वेट के जी में होगा। ठीक है, किस में होगा, के जी में होगा। तो आपको समझना है कि फार्मूले में किसी को भी पहले कर सकते हैं, किसी को भी बाद में कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है ये फार्मूला इसके आधार पर बर्न प्रतिशत दिया गया कहीं पर, हाँ ये दिया गया, फोर एम एल दिया गया, हाँ ये दिया गया, ये मैच कर रहा है। फिर क्या दिया गया, बॉडी वेट दिया गया, तो ये बॉडी वेट दिया गया। एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि केजी में दिया होगा बॉडी वेट, ओके, ग्राम में नहीं होगा, केजी में जो भी होगा वो आंसर सही माना जाएगा। फोर एम एल पे ज़्यादा चेंजमेंट किए जाते हैं जैसे हमने किए हैं, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछा गया था। आप देख सकते हैं फिफ्टी परसेंट जो फ्लूइड होता है given in the first eight hours, fifty percent given in the next sixteen hours. इसका मतलब ये है कि इस फार्मूले का यूज किया जाता है, इस फार्मूले के यूज के माध्यम से जो भी फ्लूइड बन के आता है, मान लो छः हज़ार आया तो इसका मतलब जो छः हज़ार का आधा होगा, मतलब कितना, थ्री थाउजेंड जो एम एल होगा वो आठ घंटे में दिया जाएगा। जो, जो तीन जो, जो तीन हज़ार और बचे बचेगा उसको सोलह घंटे में, नेक्स्ट सोलह घंटे में दिया जाएगा। उस पेशेंट को दिया जाएगा जो जला हुआ होगा या बर्न होगा, ठीक है। यहाँ पर हम एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर समझ सकते हैं, काफ़ी अच्छी बात है, इसे आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं, लेकिन समझ लें यहाँ से। केवल आपके लिए पार्कलैंड फार्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक पर्सन जिसका वेट साठ के जी के आसपास है और वो बीस प्रतिशत जला हुआ है, कितना, बीस प्रतिशत जला हुआ है, ठीक है। आपको समझना है, कोई भी हो सकता है, गर्ल्स एंड बॉय हो सकता है, लेकिन जब इस पर काउंटिंग करेंगे तो ये मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर ये फोर एम एल लिखा है यहाँ पर, ठीक है, फोर एम एल का मल्टीप्लाई करेंगे, ये वेट मेंशन है, अभी हमने बताया था four M L into body weight into क्या होता है, बर्न प्रतिशत। बर्न प्रतिशत का मतलब क्या है, जो जल गया था, ठीक है। तो ये बॉडी वेट का मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसके बाद यहाँ पर ट्वेंटी, ट्वेंटी का मतलब ये है यहाँ पर कि ट्वेंटी जो भी बर्न प्रतिशत था, मतलब कितने प्रतिशत वो जला था वो पेशेंट या व्यक्ति। तो जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे फोर एम एल, ये बॉडी वेट, ये बर्न प्रतिशत, जब मल्टीप्लाई किया तो इतना आ गया four thousand eight hundred M L आ गया। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो फ्लूइड है रिप्लेसमेंट किया जाएगा 24 आवर्स के 24 आवर्स में। तो इसका मतलब ये होता है the first half of the amount is the delivered within the eight hours from the burn incident and the remaining fluid is the delivered in the next sixteen hours. इसका मतलब ये हुआ कि इस पे जो दिया गया अड़तालीस सौ एम एल दिया गया, अड़तालीस सौ एम एल का जो भी हाफ होगा, मतलब चौबीस सौ एम एल के आसपास जो होगा वो आठ घंटे में फ्लूइड, जब वो उसका एक्सीडेंट होता है, मतलब जब भी वो पेशेंट को भर्ती किया जाएगा तो इसका जो आधा होगा चौबीस सौ, ठीक है, two thousand four hundred M L होगा, वो आठ घंटे में सप्लाई कर दिया जाएगा या बॉडी में दे दिया जाएगा। फिर इसके बाद जो चौबीस सौ और बचेगा उसको सोलह घंटे में दिया जाएगा। ये पार्कलैंड फार्मूला होता है और इसी हिसाब से दिया जाता है। आप समझ गए होंगे, उम्मीद है अच्छे से। अगर समझ में नहीं आया तो कमेंट करें, इसे हम नेक्स्ट क्वेश्चन में समझाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं क्वेश्चन नंबर एट है, पित्ताशय में बनने वाली पथरी की स्थिति को क्या कहते हैं? What is the condition of the gall bladder stones. इसका राइट आंसर क्या होगा, कमेंट करिए अपना आंसर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम्स में पूछा जा चुका है क्वेश्चन।
इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। हिंदी में आप पढ़ लें, यहाँ लिखा है पित्ता समरता लिखा है, फिर इंग्लिश में यहाँ पर फोकस करें स्पेलिंग पे, क्योंकि हिंदी में तो थोड़ा बहुत आपको इधर उधर भी हो सकता है, लेकिन स्पेलिंग जस्ट एग्जैक्ट मिलेगी, क्योंकि एग्जाम्स में पूछा गया है तो हो सकता है आपके एग्जाम्स में भी आ सकता है। ओके, तो ये लिखा है कोलेलिथियासिस, ठीक है, ये पित्ताशय में बनने वाली जो पथरी होती है उसकी स्थिति को क्या कहते हैं, उस कंडीशन को क्या कहते हैं, उसको कोलेलिथियासिस के नाम से जाना जाता है, या हिंदी में इस तरह आप लिख सकते हैं पित्तसम्रता कहते हैं। ठीक है, आप यहाँ से पढ़ ले, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। यहाँ पर आप समझ सकते हैं, थोड़ी बात आपके लिए नोट पे मेंशन है, ये लिखा है cholecystitis is the most common type of the gall bladder disease. जब भी आपसे पूछा जाए कि गाल ब्लैडर की जो सबसे कॉमन डिसीज होती है वो कौन सी होती है, तब आपका आंसर ये होगा। ठीक है, जब पूछा जाए कि पथरी जो बनने की स्थिति होती है उसे क्या कहते हैं, तब आप बताएंगे कि वो ये लिखा है कोलीलिथाइसिस लिखा है। ठीक है, तो आपको ये बताना होगा जो पथरी बनती है पित्ताशय में या गाल ब्लैडर में तो उसको कोलीलिथाइसिस कहा जाएगा। ओके, और जब पूछा जाए कि जो सब गाल ब्लैडर की जो सबसे कॉमन डिसीज है, सबसे कॉमन बीमारी कौन सी होती है, तब आप ये बताएंगे। ठीक है, यहाँ पर आप पढ़ ले, ये लिखा है कोलिसिस्टाइटिस। ठीक है, तब गाल ब्लैडर की जो सबसे कॉमन टाइप की बीमारी होती है ये बताएंगे। कभी-कभी एग्जाम से पूछा जाता है कि गाल ब्लैडर की जो डिसीजेज होती है वो कौन सी होती है, या जो कोलिसिस्टाइटिस का मतलब क्या, किससे रिलेशन होता है, किससे रिलेटेड है, तो आपको बताना है गाल ब्लैडर से रिलेटेड एक बीमारी है। ठीक है, यहाँ पर आप पढ़ ले, it present the itself either the acute of the chronic the inflammation of the gall bladder. ये किसकी वजह से हो जाती है ये आपको समझना होगा। यहाँ पर ये एक्यूट या क्रोनिक हो सकता है inflammation of the gall bladder. जब थोड़ी मात्रा में क्या होती है, गाल ब्लैडर में सूजन आ जाती है, उसी को ये कहा जाता है कोलिसिस्टाइटिस कहा जाता है। और ये मोस्ट कॉमन टाइप की बीमारी है, डिसीजेज है, कहाँ की है, गाल ब्लैडर की है। आपको इतनी बात at least you have to learn it now कि कोली कोलिसिस्टाइटिस जो है ये गाल ब्लैडर से रिलेटेड एक डिसीजेज है, और ये होती किसकी वजह से, जब सूजन आ जाती है थोड़ी बहुत, इस वजह से ऐसा हो जाता है। लेकिन एक बात और ध्यान रखनी है, जब एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस होगा ये जनरली काज्ड बाय दी होता है, ये लिखा है गल्स स्टोन, गल्स स्टोन की वजह से एक्यूट होता है और क्रोनिक एक्यूट दोनों की वजह से ये हो सकता है। ठीक है, कोलिसिस्टाइटिस। जब मोस्टली आपसे एग्जाम्स में कंडीशन लगा दी जाए कि एक्यूट कोलिसिस्टिस किसकी वजह से हो सकता है, आप बताएंगे गॉल्स स्टोन की वजह से हो सकता है। ठीक है, लेकिन जो जनरली पूछा जाता है यही पूछा जाता है आपसे एग्जाम्स में कि जो इन्फ्लेमेशन हो जाती है गाल ब्लैडर पे उसे क्या कहते हैं, तो आप बताएंगे कोलिसिस्टाइटिस कहते हैं। ठीक है, या आपसे एग्जाम्स में इस तरह पूछा जा सकता है कि जो सबसे कॉमन टाइप आपकी बीमारी होती है गाल ब्लैडर की वो कौन सी होती है, ये वाली होती है। ठीक है, कौन सी, कोलिसिस्टाइटिस। जो पथरी बनने की स्थिति होती है गाल ब्लैडर में उसे क्या कहते हैं, कोलिलिथाइसिस कहते हैं। ठीक है, ऊपर वाला। उम्मीद है आप अच्छे समझे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, पढ़ लें आप। क्वेश्चन नंबर नाइन ये लिखा है अस्थि मज्जा में नया वर्धन होता है डैश। क्वेश्चन इसी तरह पूछा गया था, उसी तरह से सेलेक्ट किया गया है। इसका जो राइट आंसर होगा बता सकते हैं अपना आंसर। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या, ऑप्शन सी। ये लिखा है माइलोमा कहा जाता है। क्या कहा जाता है, माइलोमा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अस्थि मज्जा में नया वर्धन यहाँ पर फिल किया जाएगा या यहाँ पर फिल किया जाएगा माइलोमा। अब समझ लेते हैं ये होता क्या है। Multiple myeloma also called the, ये लिखा है कहलर डिसीजेज। मल्टीपल माइलोमा को कहलर डिसीजेज के नाम से जाना जाता है। मल्टीपल का मतलब होता है वर्धन या बढ़ जाना, ठीक है। हिंदी में जिस तरह हमने मेहनत मेंशन किया था, वर्धन का मतलब होता है बढ़ जाना है, एडिशनल या कोई चीज़ का न्यू एडिशन, ओके। तो उसी को मल्टीपल के नाम से यहाँ संबोधित किया गया है। एग्जाम्स में कई बार ऐसे भी पूछा जाता है मल्टीपल माइलोमा को किस नाम से जाना जाता है, तो आप बताएंगे कहलर डिसीजेज के नाम से जाना जाता है। हिंदी में लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कहलर डिसीजेज, ओके। फिर नेक्स्ट पॉइंट पे मेंशन है आपके लिए multiple myeloma is the second most common type of the blood cancer after the leukaemia. इसके बाद है ल्यूकीमिया, ठीक है। तो आपको समझना होगा जो मायो, मायोलोमा है एक प्रकार का दूसरे नंबर का सबसे मोस्ट कॉमन टाइप आपका ब्लड कैंसर है, और ये ल्यूकीमिया के बाद दूसरे पहले नंबर पे ब्लड कैंसर जो आता है वो ल्यूकीमिया आता है, दूसरे नंबर पे जो आता है वो आता है ब्लड कैंसर। कौन सा वाला? ये, ये मायोलोमा, ठीक है। मायोलोमा आपको ध्यान रखना है, ये मायोलोमा दूसरे नंबर का ब्लड कैंसर है, ओके। और पहले नंबर का कौन सा है? ल्यूकेमिया है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर समझ सकते हैं मायोलोमा से रिलेटेड है। The plasma cells are the type of the white blood, white blood cells in the bone marrow. With this condition the group of the plasma cells become the cancerogenous and multiplies. The disease can damage the bones and immune system, kidney and the RBC count. इस पे होता क्या है आप यहाँ पर समझ सकते हैं। यहाँ पर डिफाइन किया गया है कि जो मल्टीपल मायोलोमा है उसका वजह यहाँ पर डिफाइन किया गया है, आप समझ सकते हैं, पढ़ लें, ओके। बाकी जितनी बात हमने बता दी है एटलीस्ट क्वेश्चन टू आंसर आपको आना चाहिए, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम्स आ रही समझने में तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम इसे नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, ओके। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन है, कौन सी आईयूडी को दस वर्षों के बाद बदला जा सकता है? विच आयु, यहाँ पर पढ़ लें, लिख लें आप, IUD can be change after the ten years. तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, कमेंट बॉक्स में बताएं आंसर इसका। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ये लिखा है Q T three eighty A, ये एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, इसी तरह पूछा गया था, एग्जैक्ट हमने उसी तरह से लिया है, ओके। आप यहाँ पर समझ सकते हैं, लेकिन थोड़ी डिटेल्स, ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये लिखा है copper T three eighty A a contraceptive, ये क्या है, एक प्रकार की कंट्रासेप्टिव है with and effective life span of the ten year, जिसका जो लाइफ स्पॉन होता है वो कितना होता है, लगभग दस साल होता है। तो इसी तरह क्वेश्चन में पूछा गया था, क्वेश्चन में कौन सी आईयूडी को दस वर्षों के बाद भी बदला जा सकता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये क्यू टी थ्री हंड्रेड एट्टी होगा, ठीक है, तीन सौ अस्सी ए होगा। लेकिन आप यहाँ पर समझ सकते हैं जब इस तरह दिया जाए, मान लो इस तरह न दिया जाए, क्योंकि एग्जाम्स में तो इसी तरह पूछा गया है, बाय the way ना दिया जाए तब आप बताएंगे copper T three hundred eighty A, मतलब कॉपर टी तीन सौ अस्सी ए कंट्रासेप्टिव है एक प्रकार का, जिसकी ड्यूरेशन कितनी होती है, बदला जा सकता है दस साल के बाद भी, या इसकी ड्यूरेशन कितनी होती है, तीन मतलब दस साल होती है। आपको इतनी बात ध्यान रखनी है, दोनों आंसर लिख लेना, ठीक है। ये भी ये लिखा है क्यू टी तीन सौ अस्सी ए, ये भी लिख लेना और ये भी लिख लेना।
इनका जो लाइफ स्पान होता है वो दस साल होता है। तो एग्जाम्स में जो पूछा गया था इस तरह पूछा गया था, लेकिन ये बात भी आपके लिए एडिशनल है, हो सकता है आपके एग्जाम्स में इस तरह भी पूछा जा सकता है। एक प्रकार का कंट्रासेप्टिव्स होता है। आप यहाँ पर समझ लें, ऊपर क्वेश्चन में मेंशन था आईयूडी क्या होता है। इसका जो पूरा नाम होता है ये लिखा है intra uterine device, intra uterine device. इसका यूजेज क्या होता है? यूजेज होता है बर्थ कंट्रोलिंग करने में। किसमें यूजेज होता है? ये जो कॉपर टी होता है, कॉपर टी 380, इसका जो यूजेज होता है बर्थ कंट्रोल में। कॉपर टी जो होता है इसका जो शेप होता है कैसा होता है? टी की शेप में होता है, ठीक है। इसका क्या होता है? फैमिली प्लानिंग में बर्थ कंट्रोल का, बर्थ कंट्रोल करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, आप पढ़ लें। हॉकिंग्स रोग किस अंग को प्रभावित करता है? क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पढ़ लें, एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। What organ does the Hawking's disease affect? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर होगा स्प्लीन या तिल्ली कहें। एग्जाम्स में इसी तरह दिया गया था क्वेश्चन, तिल्ली या हॉकिंग्स रोग किस अंग को प्रभावित करता है, स्प्लीन या तिल्ली को। लेकिन और भी चीज़ें इंपॉर्टेंट जिन्हें आपको समझना चाहिए, ठीक है। अब पहले बात करते हैं हॉकिंग डिसीजेज क्या होती है। फिर भी अकॉर्डिंग टू अकॉर्डिंग टू जो ऑप्शन था वो स्प्लीन आंसर था, ठीक है। अब यहाँ पर कई एडिशनल जानकारी नहीं, आप समझ लें तो ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए। Stephen Hawkings develop the motor neuron diseases M N D, आपने कई बार देखा होगा एम एन डी आपको मिला होगा ऑप्शन में कई बार। When he was in his early twenty S या twenty years age. Okay, most patient with condition die with five years and according to the motor neuron diseases association average, ये एवरेज लिखा है, life expectancy after the diagnosis is the fourteen months. अब जो बात आती है हॉकिंग डिसीजेज के बारे में, अब इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। हॉकिंग डिसीजेज, ये इनका नाम स्टीफन हॉकिंग्स था, उन्हीं के नाम पर इस डिसीजेज का नाम हॉकिंग डिसीज पड़ा। ये बीमारी किसको थी? ये एक मोटर न्यूरॉन से संबंधित एक डिसीजेज है। ये किसको थी? ये साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक थे, भौतिकवादी थे, इनका नाम था स्टीफन हॉकिंग्स। 2018 में इनकी हाल ही में मृत्यु हुई है, ठीक है। इन्होंने एक बुक लिखी थी, काफ़ी चर्चा में रहती है और मोस्टली एग्जाम्स में पूछी जाती है। पीसीएस एग्जाम्स में पूछी गई थी बुक, मेंशन है यहाँ पर, आप पढ़ सकते हैं। स्टीफेंस की जो बुक का नाम है a brief history of time, ये इनकी बुक का नाम है, आप लिख सकते हैं। स्टीफेंस हॉकिंग की ये बुक्स है। ये एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, कॉस्मोलॉजी में, कॉस्मोलॉजी के बारे में बात करते थे। कॉस्मोलॉजी का मतलब होता है स्टडी ऑफ द यूनिवर्स. इसका मतलब होता है ब्रह्मांड के बारे में जानकारी देना, ब्रह्मांड के बारे में अध्ययन करना। ये स्टीफन हॉकिंग का वर्क था। इनको डिसीजेज जो भी थी, जिसे मोटर्स न्यूरॉन डिसीजेज के नाम से जाना जाता है, ये हॉकिंग को। तो इसमें होता क्या है, जो मसल्स होते हैं बॉडी के वो कार्य करना बंद कर देते हैं। जो मसल्स होते हैं बॉडी के वो कार्य करना क्या करते हैं, बंद बंद कर देते हैं। तो स्टीफन हॉकिंग को आप कभी भी यूट्यूब में या कहीं भी सर्च कर सकते हैं। उनका बॉडी क्या था, पूरा पैरालिसिस था, पूरा क्या था, पैरालिसिस था। उनके जो मोटर न्यूरॉन्स थे वो क्या है, अच्छे से कार्य नहीं करते। मोटर न्यूरॉन्स का कार्य होता है कि ये बॉडी के मसल्स को क्या करते हैं, कंट्रोल्स करते हैं। तो वो उनका क्या पूरा बॉडी पैरालिसिस था, मतलब लकवाग्रस्त था, कोई बॉडी का पार्ट काम ही नहीं करता, केवल उनकी आंखें पर घूमती थी। तो इसलिए जो साइंटिस्ट थे उनको समझने के लिए वो क्या कह रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, तो उनके सामने कंप्यूटर लगाया गया था, कंप्यूटर लगाया गया था। तो वो अपनी आंखों के इशारे से, और यहाँ पर क्या होता था, ब्रेल लगाया गया था, और भी कई चीज़ें, कई डिवाइसेस यहाँ पर यूज किए गए थे। तो अपने आंखों के इशारे से इस पर जो भी करते तो कंप्यूटर पर लिख जाता था, और जो उनके साथ में असिस्टेंस होते थे, असिस्टेंस होते थे वो क्या करते थे, इसे समझ लेते थे। तो ये था स्टीफन हॉकिंग के बारे, बारे में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो ध्यान रखना है आपको। तो ये स्टीफन हॉकिंग से संबंधित था। तो डॉक्टर्स ने बताया था कि जिसको भी एम एन डी डिसीजेज हो जाती है, जिसको भी एम एन डी डिसीज हो जाती है या हॉकिंग डिसीज कहें इसे, तो जो हो जाती है तो वो क्या होता है, ज़्यादा दिन तक जिंदा नहीं रहता, लगभग पाँच साल के अंदर उसकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन जब ये काफ़ी उग्र रूप धारण कर लेता है, डायग्नोसिस देखी जाए, देखी गई थी इनके बारे में और स्टीफन साइंटिस्ट स्टीफन हॉकिंग के बारे में, तो डॉक्टर्स ने इन्हें बताया था कि ये चौदह महीने से ज़्यादा नहीं जी पाएंगे, लेकिन ये क्या सेवेंटी सिक्स ईयर्स के आसपास जिए थे। इनका जो लाइफ स्पॉन था, इनकी जो जीवन जिया इन्होंने छिहत्तर साल तक जिया था। और इनको ये जो बीमारी हुई थी ना एम एन डी वाली, एम एन डी वाली जो बीमारी होती है बीस साल के आसपास हुई थी, इक्कीसवें साल में ये इंग्लैंड में अध्ययन कर रहे थे, पढ़ रहे थे, तब इनको ये डिसीजेज हुई थी और ये छिहत्तर साल तक जिए और ये कई दिनों तक, काफ़ी लंबे समय तक कोमा में रहे। और इन्होंने दुनिया के ऐसे ब्रह्मांड के ऐसे रहस्यों के बारे में बताया जो अनसुलझे थे, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी को डिफाइन किया अच्छे से, ब्रह्मांड के और भी कई चीज़ें यूनिवर्स के बारे में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बताई हैं। इनकी जो बुक है ना, a brief history of time, इस पर इन्होंने बहुत अच्छे से मेंशन किया हर एक पहलू को ज़िंदगी के। और एक प्रकार से राइटर से लिख नहीं पाते थे, लेकिन क्या होता था, साइंटिफिक कुछ ऐसे डिवाइस बनाए गए थे, ये अपने आंखों से इशारा करते थे, इस पे इस पे क्या होता छप जाता था, वो डाटा स्टोर होता रहता था, फिर उसको क्या कहता प्रिंट किया जाता था। और ये काफ़ी अच्छे, काफ़ी बड़े लेवल के साइंटिस्ट थे। ओके, आप इस तरह समझ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपके लिए ध्यान रखना है कि इनकी जो बुक का नाम है, ओके, ये स्टीफन से रिलेटेड था इसलिए हमने बता दिया यहाँ पर। अब मोटर न्यूरॉन्स के बारे में बात करते हैं। मोटर न्यूरॉन्स डिसीज को और इस नाम से भी जाना जाता है, ए एल एस कहा जाता है। इसका मतलब होता है एमियोट्रॉफिक लेटरल स्क्लेरोसिस। इस मोटर न्यूरॉन्स डिसीज को और किस नाम से जाना जाता है, इस नाम से जाना जाता है, ए एल एस कहेंगे शॉर्टकट में। और इसका जो नाम होगा पूरा ये लिखा है एमियोट्रॉफिक लेटरल स्क्लेरोसिस, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो स्टीफन हॉकिंग को डिसीजेस थी कौन सी थी, ये वाली थी, मोटर न्यूरॉन डिसीजेस थी, ठीक है। अब बता दिया मैंने इस पर क्या होता क्या है।
समरी बता रहे हैं हम यहाँ पर, आप समझ ले। जो मसल्स होते हैं बॉडी के वो क्या होते हैं, अच्छे से कार्य नहीं करते, या नर्व क्या होते हैं, कार्य नहीं करते। Occurs when the specialist nerve cell in the brain and spinal cord called the motor, motor neuron stop the working the properly and this is known of the neurodegeneration. इसका मतलब ये है कि जब बॉडी के जो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड्स में जो न्यूरॉन्स पाए जाते हैं वो अच्छे से कार्य नहीं करते, मोटर्स न्यूरॉन जो पाए जाते हैं वो अच्छे से कार्य नहीं करते, और इस चीज़ को न्यूरो डीजनरेशन के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? न्यूरो डीजनरेशन के नाम से जाना जाता है। मोटर्स न्यूरॉन्स क्या करते हैं कि कंट्रोल्स करते हैं एक्टिविटी मसल्स की। किसकी? मसल्स की एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं या ग्रिपिंग कहते हैं। या जब भी जिस व्यक्ति को एनएमडी डिसीजेज होगी, मतलब मोटर्स न्यूरॉन डिसीजेज होगी, तो वो उसकी जो मांसपेशियों को क्या करती है, चपट में ले लेती है, चपेट में ले लेती है। ग्रिपिंग का मतलब ये होता है, वो क्या करती है, अपने में ले लेती है, और मसल जब कार्य करना बंद कर देते हैं उसी को मोटर न्यूरॉन डिसीज के नाम से जाना जाता है। और ये बीमारी स्टीफन हॉकिंग को थी, इसी वजह से इसका नाम पड़ गया था हॉकिंग डिसीजेज। ओके, उम्मीद है आप अच्छे समझे होंगे। नेक्स्ट पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर समझ लें कुछ नई चीज़ें आपके लिए। ये लिखा है लू गेहरिग रोग के रूप में भी इसे जाना जाता है। किसे? ये मोटर न्यूरॉन डिसीज को। अगर आप लिखने चाहें एल एस एस के ए एल एस, इसका पूरा नाम बता दिया ऊपर, आप लिख लें, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर लू गेहरिज रोग के नाम से भी जाना जाता है। और ये कितने लोगों को होती है? लगभग लगभग ये यहाँ पर मेंशन है एक लाख में दो लोगों को ये होती है बीमारी। जो स्टीफन हॉकिंग की बीमारी थी ना, आ, मोटर न्यूरॉन्स वाली डिसीज, ये लगभग लगभग या लू गेहरिग डिसीज, ये लगभग एक लाख लोगों में वन लाख पर्सन्स में क्या होता है, टू पर्सन्स को ये डिसीजेज अकर्स होती है या होती है। ओके, और कुछ चीज़ें मेंशन है, medical research demonstrated that the A L S amyotrophic lateral sclerosis known as the Lou Gehrig's diseases, इसी को ए एल एस या मोटर न्यूरॉन डिसीज को इस नाम से भी जाना जाता है, जो ब्रैकेट पे लिख रहे हैं इसको आप लिख लें, ठीक है। ये डैमेज कर देता है किसको? न्यूरॉन्स, न्यूरॉन्स को। कहाँ वाले न्यूरॉन्स को? जो ब्रेन्स में न्यूरॉन्स पाए जाते हैं, जो रिस्पॉन्सिबल करते हैं हमारे कॉग्निशन एंड बिहेवियर को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। इन चीज़ों को क्या करते हैं, ये डैमेज कर देते हैं। और इनका कार्य ही होता है बॉडी के जो मसल्स होते हैं इनकी एक्टिविटी को कंट्रोलिंग करना। और एक क्वेश्चन बनता है यहाँ से, समझ लें आप केवल इतना। ये लिखा है जो लू गेरिज डिसीज होती है अफेक्ट करती, किसे अफेक्ट करती है? ये मोटर कॉर्टेक्स को अफेक्ट करती है। Okay, the part of the brain, ये एक पार्ट होता है किसका? ब्रेन का रिस्पॉन्सिबल होता है मोटर फंक्शन के लिए, ठीक है। या आप इतना समझिए ये क्या कर देता है, सीज कर देता है, या जो कंट्रोलिंग क्षमता होती है, एक्टिविटी होती है, उसकी जो कंट्रोलिंग होती है वो फेल हो जाती है, कंट्रोल्स नहीं होता, ठीक है। मोटर कॉर्टेक्स के द्वारा क्या होता है, कंट्रोल नहीं होता बॉडी के मसल्स। तो जो स्टीफन हॉकिंग का जो पूरा पार्ट था वो पूरा पैरालिसिस था, केवल आंखें उनकी घूमा करती थी, उनका जो मुंह था ना वो भी थोड़ा सा टेढ़ा हो गया था, ठीक है, काफ़ी तिरछा हो गया था, आंखें केवल वो अपनी आंखों के इशारे से सारा काम किया करते थे। उम्मीद है आप कभी भूलेंगे नहीं, इतनी बड़ी बातें हमने काफ़ी सारी डिस्कस की आपसे, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रसायन चिकित्सा के दुष्प्रभाव क्या हो सकते हैं? अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो इंग्लिश में देख लें, कीमोथेरेपी कहते हैं इसी को, ठीक है। हिंदी में क्वेश्चन इसी तरह बनता है, जब कीमोथेरेपी आपसे पूछा जाए डायरेक्ट तब आप अच्छे से समझ जाएंगे, ओके। तो इसलिए क्वेश्चन का इंग्लिश वर्जन भी आप पढ़ लिया करें। What can be the side effect of the chemotherapy, इसका जो साइड इफेक्ट पड़ता है राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बाल झड़ते हैं, हेयर लॉसेस होते हैं, प्लेटलेट्स में कमी आ जाती है, डायरिया भी हो जाता है, ये सभी, इसलिए ऑप्शन क्या होगा डी। एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। इसी तरह रसायन चिकित्सा के दुष्प्रभाव क्या हो सकते हैं, ये सभी रसायन चिकित्सा के दुष्प्रभाव हो सकते हैं, इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ओके। यहाँ पर और सी चीज़ें मेंशन है। कीमोथेरेपी जब की जाती है कैंसर के मरीजों के लिए की जाती है, इतनी बात ध्यान में रखना है आपको। Can causes the fatigue, मतलब काफ़ी बड़ी मात्रा में थकावट महसूस होती है या हो जाती है, ओके। और लॉस ऑफ द एपेटाइट, स्वाद का अनुभव नहीं होता भोजन का, नोजिया हो जाता है, नोजी हो जाता है, bowel issue such as the constipation हो जाता है, डायरिया हो जाता है, हेयर लॉसेस होने लगते हैं, माउथ पे सोर्स आ जाते हैं, मुंह के जो कोने होते हैं ये कटने लगते हैं और स्किन और नेल्स प्रॉब्लम्स हो जाती है। मेनली जो बात ध्यान रखनी है आपको, कीमोथेरेपी के माध्यम से ये व्यक्ति क्या होते हैं, बाल झड़ने लगते हैं, टकला होने लगता है, ठीक है। धीरे धीरे क्या होते हैं, मोस्टली पूरे बाल झड़ जाते हैं। माउथ के कॉर्नर्स जो होते हैं, माउथ वाले जो माउथ ये होता है आपका, माउथ के जो कॉर्नर्स होते हैं इस पर क्या होता है, सोर्स हो जाते हैं, मतलब घाव बनने लगते हैं, ठीक है। ये किसका, कीमोथेरेपी के इफेक्ट होते हैं। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आप पढ़ लें, अपना आंसर बताएं। ल्यूकोसाइट, इरिथ्रोसाइट्स और प्लेटलेट्स की संख्या में कमी की स्थिति क्या कहलाती है? What is the condition called the decrease in the numbers of the leucocyte, erythrocyte and the platelets. इसका राइट आंसर क्या होगा, कमेंट करिए आंसर अपना जल्दी से। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, एप्लास्टिक एनीमिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है, एप्लास्टिक एनीमिया। क्वेश्चन को केयरफुली आप पढ़ ले फिर अपना आंसर बता सकते हैं। यहाँ पर आप देख लें ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था, ठीक है। एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं डिटेल से आपके लिए। Aplastic anaemia is also called the bone marrow aplasia, ये लिखा है एप्लासिया या एप्लास्टिक एनीमिया, ये एक प्रकार का बोन मैरो एप्लासी एनीमिया कहा जाता है। इज आर रेयर कंडीशन, ये एक प्रकार की बहुत रेयर कंडीशन होती है जिसमें body stop, body stop producing the enough new blood cells. इस पे बॉडी क्या करता है, जो न्यू ब्लड सेल्स होते हैं उनको प्रोड्यूस नहीं करता। बोन मैरो में क्या होते हैं, जो ब्लड सेल्स होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। बोन मैरो में क्या होते हैं, जो ब्लड सेल्स होते हैं बोन मैरो में प्रोड्यूस होते हैं, और बोन मैरो क्या करता है, इनको अच्छे से प्रोड्यूस नहीं कर पाता, इसलिए क्या हो जाता है, एप्लास्टिक एनीमिया हो जाता है। या यूं कहें ल्यूकोसाइट, इरिथ्रोसाइट, प्लेटलेट्स, ये क्या होते हैं, सभी ब्लड के पार्ट्स होते हैं, इतनी बात समझ लें। और जब इन तीनों की कमी हो जाएगी तो इस स्थिति को क्या कहेंगे, ये कहेंगे क्या, एप्लास्टिक एनीमिया कहेंगे। हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ लें यहाँ से, ठीक है। पर्याप्त मात्रा में उत्पादन नहीं होता है तब इसे एप्लास्टिक एनीमिया के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर एक पॉइंट और मेंशन है, पढ़ लें उसे। Aplastic anaemia develops as the result of the bone marrow damage.
होता क्या भाई, कई बार एग्जाम्स में पूछा जा सकता है आपसे कि बोन, जब बोन मैरो आपका डैमेज हो जाएगा तो क्या होगा, तब आप बताएंगे एप्लास-, एप्लास्टिक एनीमिया हो जाएगा या एप्लास्टिक एनीमिया डेवलप हो जाता है। Okay, the damage, the damage may be the present at the birth और the occur the after the exposure to the radiation and the chemotherapy and the toxic chemicals and some dust and infection. इसके कई वजह हो सकते हैं जिसकी वजह से बोन मैरो आपका डैमेज हो सकता है, पर्याप्त मात्रा में प्लेटलेट, ल्यूकोसाइट और इरिथ्रोसाइट का निर्माण नहीं हो सकता। डब्ल्यूबीसी, आरबीसी इनका पर्याप्त मात्रा में जब निर्माण नहीं होगा तो इसका मतलब ये समझा जाता है कि आपका जो बोन मैरो वो डैमेज हो गया है। ओके, और इसी चीज़ को क्या कहा जाता है, एप्लास्टिक एनीमिया कहा जाता है। एनीमिया में क्या होता है, ब्लड की कमी हो जाती है, इसे एनीमिया कहा जाता है। ओके, तो आप इस तरह समझ सकते हैं बोन मैरो डैमेज हो जाएगा उसे ये कहेंगे। ओके, और इसके कारण कई हो सकते हैं, यहाँ पर ये मेंशन है, कीमोथेरेपी हो सकता है, रेडिएशन हो सकता है और कई ऐसी केमिकल्स दवाएं भी हो सकती हैं। ओके, नेक्स्ट को यहाँ पर और पॉइंट मेंशन है, इन्हें भी समझ लें आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये लिखा है, एक वर्ड हमने ऑप्शन में दिया था पॉलीसिथेमिया क्या होता है, ये रिफर करता है increase the numbers of the RBC in the body. जब आपकी बॉडी में क्या होता है, आरबीसी की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है, उसे पॉलीसिथेमिया के नाम से जाना जाता है। इसे आप लिख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं, लाल रक्त कणिकाएं कहते हैं हिंदी में इसे, जब इनकी मात्रा बॉडी में ज़्यादा हो जाती है उसे ये कहा जाता है, पॉलीसिथेमिया कहा जाता है। अब इसके बारे में समझ लें ये हो किस तरह कार्य करता है या होता क्या है। एक प्रकार का ब्लड कैंसर होता है। क्या होता है, is a type of the blood cancer. It causes your bone marrow to make too many RBC. इसका मतलब है रेड ब्लड सेल्स जब आपके बोन मैरो में जरूरत से ज़्यादा बनने लगती हैं, क्या जरूरत से ज़्यादा बनने लगती हैं, तो उसे पॉलीसिथीमिया के नाम से जाना जाता है। एक प्रकार का ये क्या है, ब्लड कैंसर है। जब आरबीसी के माध्यम से जो कैंसर होगा, आप क्वेश्चन में इस तरह लिख सकते हैं, जो आरबीसी के माध्यम से कैंसर होगा उसे पॉलीसिथीमिया के नाम से जाना जाएगा। और आरबीसी के माध्यम से कैंसर कब होगा, जब जरूरत से ज़्यादा आपका बोन मैरो प्रोड्यूसिंग करने लगेगा, क्या, आरबीसी, मतलब रेड ब्लड सेल्स या लाल रक्त कणिकाएं। लेकिन एक पॉइंट आपको और ध्यान में रखनी है, कई वीडियो में हमने समझाया भी है, ल्यूकोसाइट या ल्यूकीमिया। ल्यूकीमिया में क्या होता है, ल्यूकीमिया में बात करते हैं, जब डब्ल्यू, जब ये डब्ल्यूबीसी की मात्रा ज़्यादा हो जाती थी, इंक्रीज हो जाती थी बॉडी में हमारे, तो उसे क्या कहते थे, ल्यूकीमिया कहा जाता था। अब यहाँ पर बात करें जब आरबीसी की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तो वो कौन सा, और ल्यूकीमिया भी एक प्रकार का क्या था, ब्लड कैंसर था, और ये भी एक प्रकार का क्या है, ब्लड कैंसर है। और ये किसकी वजह से होता है, ये आरबीसी की मात्रा जब ज़्यादा हो जाती है बोन मैरो में या प्रोड्यूसिंग करने लगता है ज़्यादा, तब उसे आरबीसी के माध्यम से जो कैंसर होगा उसे पॉलीसिथीमिया कहेंगे। जो डब्ल्यूबीसी की मात्रा से, डब्ल्यूबीसी की जब बात मात्रा जो होगी, क्वांटिटी जो इंक्रीज हो जाएगी हमारे बॉडी में, तब उसे कहेंगे ब्लड कैंसर। ये भी होता है, लेकिन उसे ल्यूकीमिया कहा जाता है। WBC related to the leukaemia and the RBC related to the polycythaemia, it is the types of the cancer. Okay, next question है, काफी इंपॉर्टेंट है, आप समझ लें। Question number 15, last video question है, कई लोगों ने इसका आंसर सही बताया था, देख लीजिए जिनका आंसर गलत है।
ऊतकों में ऑक्सीजन की कमी क्या कहलाती है? What is the lack of the oxygen in tissue. इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। क्या है? ऑप्शन बी हाइपोक्सिया कहा जाता है। ऊतकों, ऊतक मतलब होता है टिश्यू। क्या होता है? टिश्यू। ऊतक को इंग्लिश में टिश्यू कहा जाता है, हिंदी में ऊतक कहा जाता है। तो इस तरह क्वेश्चन लिख लें, ये एम्स Nursing में पूछा गया क्वेश्चन है, किसी के एग्जाम्स में कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हाइपोक्सिया कहा जाएगा, इसका right answer option B. Okay, थोड़ा समझ लेते हैं, यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ये लिखा है हाइपोक्सीमिया, एक वर्ड होता है हाइपोक्सीमिया, एक होता है हाइपोक्सिया। ये दो वर्ड होते हैं, काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। जब ऊतकों में कमी की बात करेंगे तब आप रिफर्स करेंगे वर्ड हाइपोक्सिया, ठीक है। जब बात करेंगे आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो गई है तब उसे कहेंगे हाइपोक्सीमिया। स्पेलिंग पे फोकस करें, स्पेलिंग लिख लें, यहाँ पर हाइपोक्सिया लिखा है, ठीक है। हाइपोक्सिया का मतलब है आपके टिश्यू में लैक ऑफ ब्लड, ठीक है, लैक ऑफ ऑक्सीजन, मतलब आपके जो टिश्यू होते हैं ब्लड के अंदर पाए जाते हैं उस पर जब कमी हो जाएगी तब उसे कहेंगे हाइपोक्सिया, और जब आपके ब्लड में ही कमी हो जाएगी ऑक्सीजन को तब उसे कहेंगे हाइपोक्सीमिया। ओके, इस तरह आप समझिए, यहाँ पर आप पढ़ लें hypoxemia low oxygen in your blood, आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी क्या कहलाएगी, हाइपोक्सीमिया, can cause the hypoxia. और यही कारण होता है किसके लिए, हाई हाइपोक्सिया के लिए। क्यों होता है? क्योंकि जब ब्लड में कमी हो जाएगी तो उसे हाइपोक्सिया कहेंगे, जब ब्लड में कमी हो जाएगी तो जाहिर सी बात है आपके जो ब्लड के अंदर टिश्यू पाए जाते हैं उसमें भी कमी हो जाएगी, जब टिश्यू में कमी हो जाएगी तो उसी को क्या कहेंगे, हाइपोक्सिया कहेंगे। उम्मीद है आप अच्छे समझे होंगे, बाकी आपकी चीज़ें मेंशन है, पढ़ लें आप। When your blood does not carry the enough oxygen to the tissue, tissue to meet your the body needs, जितनी ज़रूरत होती है उतनी नहीं ले जाती तब उसे हाइपोक्सिया रिफर्स किया जाता है टिश्यू में, ठीक है। जब टिश्यू में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन न जाए उसे हाइपोक्सिया कहा जाता है। The word hypoxia is sometimes use to the describe the both problems. कभी कभी क्या होता है हाइपोक्सिया ही, मान लो कि आपसे हाइपोक्सीमिया ना दिया गया हो और तभी भी आपसे पूछ ले जो ऑक्सीजन की हमारे ब्लड में कमी हो जाती है उसे क्या कहा जाए, तभी रिफर्स करेंगे आप हाइपोक्सिया ही, क्योंकि अभी कोरोना काल में, कोरोना पीरियड में काफ़ी चर्चा में था हाइपोक्सिया ही, ठीक है। इसमें क्या होता है ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है या टिश्यू में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तभी भी उसे यही कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर हमने अच्छे से डिफाइन किया है। अगर आपको ऑप्शन में इस तरह दिया जाए कि जब आपके ब्लड में ऑक्सीजन कमी हो जाएगी तब आप इस वर्ड को रिफर करेंगे, ठीक है, हाइपोक्सीमिया। जब टिश्यू की बात करेंगे तब आप कहेंगे हाइपोक्सिया, लेकिन दोनों की प्रॉब्लम्स के लिए अक्सर जो इस्तेमाल किया जाता है हाइपोक्सिया का इस्तेमाल किया जाता है। डिफाइन कर दिया आप समझ लें, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको सॉल्व करना है इन द एग्जाम्स. ओके, क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, आपको बताना होगा इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 16 है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप पढ़ लें अपनी स्क्रीन पर। किस रोग में डायमेंशिया की स्थिति उत्पन्न होती है? In which disease does the condition of the dementia occur.
अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको आंसर बताना होगा। ओके, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग इसका आंसर बताएंगे और वीडियो पे चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि हम डेली एक टेस्ट सीरीज अपलोड करते हैं। चैनल पे अगर नए हो इसे जरूर सब्सक्राइब करें, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि मोस्टली सभी एग्जाम्स जितने भी Nursing एग्जाम्स हैं वो इन मार्च में क्या होंगे, सभी हेल्ड किए जाएंगे, ठीक है। और सभी के लिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे और आपके एग्जाम्स में सहायता करेंगे आपको। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thanks for watching friend, thank you.